जिस तरीके से उबामा भारत में दोरे पर आए है और जिस तरीके से पाकिस्तान की तरफ से आतंकवादी गतिविदियों को अंजाम दिया जा रहा है उसके बावजूद भी पराक उबामा 26 जनवरी को गंतंदर दिवस के मौके पर हमारी परेड में शामिल होने आए है मैं आपको एक जानकारी हो और शेयर करना चाहूंगा जोशी कि जब भी अमेरिका की राश्पती भारत आए हैं चाहे वो क्लिंग्टन आए हो या से पले कार्टार आए हो सबका उसी वक्त आए हैं जब भारत में बीजेपी की सरकार रही है या एंडिय गवर्मेंट रही है नहीं तो यूपियस गवर्मेंट तो कभी अमेरिकी राश्पती में इंडिया की दर्की पर खदम नहीं रका है हाँ जो गरतर दिवस के मौके पर आए हैं ये अपने आपने एक एक इहतिहासिक है और अब तक का एक नया एक इहतिहास रचा है अमेरिकी बारत की दोस्ती का और खासकर अगर परोसी देश पाकिस्तान की बात किया है तो अमेरिका बाराक अबामा ने उसकी सारी दंक्यों को दर्किनार करते हुए सीधे इंडिया में प्रविश किया है बारत के नौते को स्रीकार किया है मोधी के नौते को स्रीकार किया जाए तो एक तर से ये माना ज प्रेयोग से भारत दिन दूनी जाज चौनी तरक्टी कर सकता है इस तरह की उम्मीद भारत कम से कम कर सकता है इस जो दोस्ती आज मजूद हुई है दोजी और बाराक उबामा को बिल्कुल एक रमा का जी एक सराहने परियास कहा जा सकता है अमेरिका की तरफ से भी क्योंकि परिबन दो किलोमेटर का जो दाइरा है वे नो मैंस लैंड होगा उसको खारिच करने के बावजूद भी ओबामा अगर भारत में आये हैं तो कहीं ना कहीं यह आपकी बात बिल्कुल सही है यह आने वाले समय में भारत और अमेरिका के उज्वल भवेश्य के रिष्टों की मौके पर किसी भी आतंकवादी गतिविदी को अंजाम दिया गया तो जो पाकिस्तान के लिए अंजाम होगा बहुत भयानक होगा तो इसके उपर आप क्या कहना चाहेंगे इसके उपर हम यह कहना चाहएंगे दोषी गतिविदी साथ से वामा आ रहे हैं और अमेरिका ने पाकिस्तान को लेकर आकर तरे रही हैं तो एक तरह से जो बारत अब तक आतंकवादी के दूसरा रहा है तो पाकिस्तान के चलते तो इक लगाम लगेगी पाकिस्तान पर पाकिस्तान एक बातिक सोचने को मजूर होगा कि भारत में आतंगवादी का तीज़ें को अंजाम देने के क्या नतीजे बहुत सकता है और अमेरिका किस तरह से उसको नेच्टा बूल कर सकता है जैसे कि एराग की बात की जाया और व्कानिसृर्ट की बात ही तो एक बड़ा डर पाकिस्तान के जिलन की लिखाया गया है अमेरिका की घाना चाहूंगा विकॉस मेरे मन में एक बात आ रही है इससे पहले भी जैसा आपने बता मिसन भीी बह्याद के बादर भारत के लेकिन इस बाद जिस तरीखे से अमेरिका का बरताव भारत पहले नरेंद्र की एक जो छवी जो हमारे परदान मंतरी है उनकी एक छवी जिस तरीके से अंतराष्टिय सर पर विक्सिद हुई है उस उस छवी को देखते हुए भी अमेरिका के जो अमेरिका का जो बरताव है उसमें एक लचीला बना चुका है क्योंकि इससे पहले जब कभी भी भारत ने कि इसी भी मुद्दे पर चाहे वो अतंकवाद का मुद्दा हो चाहे वो कश्वीर का मुद्दा हो अमेरिका से बात करने का प्रयास किया था तो जो अमेरिका का रविया था वो हमेशा धील धाल वाला रहा था लेकिन इस बार देखने में आया है कि अमेरिका ने कड़े शब् कर दिया थे पूर्ट अबिया दिने बना कर दिया था आज नरिब भाई मोदी ने केवल खुद को बजला है बल्कि देश की तक्दीर बजली है और देशों ऐसा मजूद प्रदार मंतरी दिया है ना केवल इंडिया बल्कि विश्वरादरी तक इनका लोहा मान रही है और यह बढ़ाता है और इसकदर दोस्ति के लिए हाथ करवा आता है कि बाराक अबामा गरतन दिवस्ती परेज पर शामिल होने के लिए आते हैं और उनके पूरे सरक्षा चार्च चाओन में के साथ कंप्रो माइल करते हुए इंडिया की परेज देकरे के लिए आते हैं हाला कि भारती तरफ से सरक्षा को लेकर पूरे पुक्ता इंतिजाम किये गए हैं उस दिन नो एयर नो एयर गोशित कर दिया गया है पूरे इलाके को पूरी दिन्दी को ना तो कोई फ्लाइट उपर से उड़ेगी ना ही आसपास कोई ट्रीने गुजरेंगी यानि कि जब तक ओबामा वहाँ पर बैठके परेड का अरंद लेंगे लगवर दीर से दो घंटे तक तब तक मीलों दूर तक अगर देखा जा तो चावनी में दिल्ली तब्दील रही होगी जी परकुल चावनी तो हमें बनाने ही पड़ेगी क्योंकि हमारे देश के समाने परधानमंती नर इतनी धंक्या मिल चुकी है और कहीं ना कहीं अगर देखा जातों अमेरिका की चोटी सी लचीले पन की वज़ासे ही पाकिस्तान में जो आतंकवादी गतीविदियां थी वह चरंपर थी लेकिन अमेरिका की कड़ी निंदा के बाद और कड़े कदमों के बाद अब पाकिस्त बिल्कुल सही है एक ऐसा एक चभी विक्सित कर लिए जिसके आगे अमेरिका भी उस चभी के आगे जुकता साहमें प्रतीद हो रहा है और भारत बहुत में ऐसा नेता आया है जिसके साथ हम रिष्टों को आगे बढ़ाना चाहते हैं। अमेरिका की तरफ से भी बढ़ाना चाहते हैं। लेकिन जो इतिहास रचा है सबसे पहले जोहल नेरू और इंद्रा गांधी जी के बाद हमारे देश के समानी प्रधानमंतित नरेंदर मोदी जी ने मन की बात जो रेडियो पर शुरू की है। जो आल इंडियर एडियो पर उनने ये कारेकरम शुरू किया है उसका जनता का भी उसको जनता का बहुत अच्छा प्रतिसाथ भी मिल रहा है। और यहां पर एक कदम उनने और जो आगे बढ़ाया है एक इतिहास जो उनने रच दिया कि अमेरिकी राष्ट्रपती बराक उबामा मन की बात कारेकरम पर नरेंदर मोदी जी के साथ उनका जो कारेकरम में उसको शेयर करेंगे। उनके साथ में उस मंच को सांजा करेंगे। ये भी अपने आप में एक इतिहास बन गया है कि दिल्ली जो हमारी देश की जनता है वो मन की बात कारेकरम पर नरेंदर मोदी के साथ साथ अमेरिका के राष्ट्रपती बराक उबामा से भी कुछ प्रश्ण कुछ अपने मन के भ हो सकती है अलागे अब तक मन की बात के थाइस मोदी के साथ रूपर 144 म जो भी बराक उचाव को लेकर कि आख और राक उबामा क्या जवाब देता है यह अपने आपने आपने देखेंगे बात हो और हाली में जो जीज़ देखने वाली आई थे के मिशेल ओबामा भी इस बार बराक ओबामा के साथ गंतरंद दिवस की परेड में हिस्सा लेने आ रही है और उनको खास तोर पर बनार सी साड़ी भी भेंट की जा रही है तो कहीं ना कहीं जो हमारे भारत की एक संस्कृति है उससे भी बराक ओबामा और मिशेल ओबामा को र करना चाहेंगे आप कह सकते हैं देखिए भारत की अतिती देवों को परंपरा रही है सदियों से रही है भारत अतिती को भगवान मानता है और बढाक हुआ मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा आना कि परे तो उनके बच्चों के लिए आने की बात की लेकिन शुक्तिया नह आपाई हैं और एक कदब आके आगरा भी जा रहा था लेकि आगरा नहीं जा पा रहे हैं चौकि जो साओरी अरब के सुल्तान है उनके उनके मौत की शिरकरत करनी होने जा करके तो हाला कि वो दिल्ली नहीं रहेंगे लेकिन दिल्ली का चपा चपा घुमेंट पिजरी देश की संसलती और इतने वास ते रूबरों उनका मौका तो मिलेगा ही साथ की जो हमारे देश की परंपरा ती तिल्हें वो स्वागत की परंपरा है उस से भी दो चार होंगे और जिसे बहुत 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 धन्यवाद आपका इस पूरे मामले पर जानकरी देने के लिए और यह बहुत ही एक इतिहासिक समय आ चुका है भारत में जहांपर अमेरिका और भारत के जो रिष्टे हैं वो एक कदम आगे बढ़ चुके हैं हमारी जानकरी देने के लिए दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद रामा कांजी आपका अब जैसे के आभी हमारे दर्शकों ने देखा ओबामा दिली एउर्पोर्ट पर पहुंच चुके हैं और परधानमंतिर नेंदर मोडी उनको रिसीव कर चुके हैं और ऐसे में यह भारत के इतिहास में बहुत बड़ा इतिहासिक पल है कि जहां पर अमेरिका के राश्ट्र दिवस का मौका एक ऐसा मौका है भारत में जो हमें एक गर्णराज्य होने का गौरव दिलाता है और सबसे बड़ी बात उनका जिस तरीके से स्वागत किया गया है वो हिंदी हमारे भारत की संस्कृति के अनुरूप किया गया है उन्हें तोफे दिये गये हैं बनार्सी और गहनता के साथ और गеहराई के साथ जुणने का समय और मौका मिलेगा और इतिहास बनाने में एक कडम और जो हमारे पर्धानमंत्री नरेंदर मोदी जी ने बढ़ाया है वह है ALL इंडिया रेडियो पर मन की बात कारीक्रम में बराग Оबामा का पर्धानमंत्री मोदी जी के साथ मंच सांजा करना यह सबसे बड़ी बात है अपने आप में क्योंकि आज तक अगर कोई भी राश्ट्रपदी कोई भी विदेशी नेता हमारे भारत में अगर कभी भी किसी यात्रा पर आया है तो कभी भारत की जनता को सीधे तोर पर उनसे बात करने का मौका नहीं मिला तो यह कहीं ना कहीं एक माध्य बना है All India Radio जो परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी और साथ में यह देखिए हमारे दर्शक देख सकते हैं कि बराक उबामा अपनी पतनी मिशेल उबामा के साथ हवाई जहाज की सीडियों से उतर रहे हैं और नीचे उनका स्वागत करने के लि बना अपने आप में एक इतिहास बनाने वाला पल है और कहीं ना कहीं यह भारत और अमेरिका का रिष्टों में सुधार तो लाही चुका है और एक उज्जवल भविश्य की तरफ इशारह करता है तो आने वाले समय में हम कुछ एक दिनों के बाद आने वाले कुछ दिनों म तो बराक उबामा डिल्ली पहुंच चुके हैं नरेंदर मोधी जी उनको रिसीव किया है और हम आशा करते हैं कि बराक उबामा का ये जो भारत दौरा है ये अपने आप में इतिहास रचे और भारत का उज्वल भवेश्य अपने भवेश्य की और एक अदम और आगे बढ़ा झाल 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 झाल